गुद आफ्टूनून फ्रेंज्स आप सभी का स्वागत है आपके खुद के चैनल वर्च्वस में मैं दुरुद दनकर आज फिर से आपके लिए रीजिनिंग का एक बहुत ही जरूरी बहुत इंप्टन सेशन लिकरा हूँ जैसे कहा आप देख सकते हैं सेशन है में ने की आफ़िए आपपियर वाले है उश के लिए शेशन बहुत हीम्पर्टन बहुत ही अच्छा रहने वाल है तो स्टार्ट करें उससे पहले सभी से र्क्वेस्ट जल्दी से वीडियो को लाइक कर द अब आज का जो set है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लेंगवेज में प्रोवाइड करवाय जा रहा है तो इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों के ही students session अटेंड कर सकते हैं तो चलिए और देजि नहीं करते हैं और आज का session स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सवाल देखेंगे हिंदी में पाउस कीजिए, पाउस करके स्क्रीन शॉट लेजिए, खुद को दीजिए, चार से पांच मिनित का खुद को समय दीजिए, आजी, I hope आप सभी ने स्क्रीन शॉट ले लिया है हिंदी वाले स्टुडेंट्स के लिए रहा हूं, अब चलिए सवाल देखते हैं क्या दिया गया है क्या दिया गया है जल्दी से सवाल पढ़ेंगे 10 फ्रेंट्स दस लोग हैं ABCDE PQRS and T are sitting in two rows facing each other तो दो parallel row arrangement का सवाल है दो पंक्तिया है एक north facing एक south facing टोटल 10 लोग बैट रहे हैं दोनों पंक्तियों मतलब 5 एक पंक्ती में और 5 दूसरी पंक्ती में PQRST are facing the south अब यह जो PQRST है वो south facing है और जो ABCDE है वो क्या है north facing है चलिए कोई शुनिए दे लाइक different colors दे लाइक five different colors पांच अलग अलग color पसंद है कौन कौन से pink black yellow orange and blue in both the rows one of the color is liked by only one person मतलब दोनों रोज में पांच-पांच color आपको पसंद है और पांच color है और पांच ही लोग एक पंक्ती में सबको एक-एक ही color पसंद है यह नहीं कि एक विक्ति या एक color दो-दो रखना है सेम कलर वाले लोग एक दूसरे के आमने सावने एक दूसरे के facing नहीं बैठेंगे ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आर इस थर्ड तू दे लेफ्ट अव दे परसंद फेसिंग डी आर कहां बैठा है डी के facing के third left तो ठीक है माल लीजे यह position है इनके यह position है डी के facing और इसके third left मतलब अब यह जो R है यो कौनसे वाली रोका है South facing वाली रोका है अब South facing है तो बोला गया left tepper हमारे लिए वो क्या हो जाएगा हमारे लिए तो right हो जाएगा न यह ऊपर वाली जो पंग्ती है south facing वाली, वो हमारे लिए जहां जहां left बोला जाएगा इनके लिए right, हमारे लिए जो right इनके लिए left बिल्कुल simple funda है देखे, जो भी विक्ती south facing होता है उसके लिए left आप right मानोगे और जहां जहां right बोले तो आप खुद के लिए क्या मानेंगे left क्योंकि हमारा perspective क्या रहता है जब भी हम सवाल solve करते है हमारा perspective रहता है north facing का और को south facing का आपको अगर sit करवाना है तो जहां जहां left बोला जाए आप right माने, जहां जहां right बोला जाए वहां left बोले, तो यहां पर बोला है R is third to the left, तो third right मानिए who is facing D, तो मान लीजे D के facing यह है, इसके third left एक, दो, तीन, यहां पर क्या आजाएगा आपका R आजाएगा, बिठा दिया अब चार places तो fix होगे, एक, दो, तीन, चार, यहां तक fix है कोई issue नहीं असर, और क्या बोला का there are at least two people sit between C and P, ना C है, ना पिंक है, तो आपकोशिश करो R, D या कोई direct information मिले, वो add करो there are two people between Q and the one who likes yellow Q और yellow के बीच में दो लोग बैटेंगे, ठीक है Q और yellow के बीच में दो लोग है इसको अभी side में लिक लिए, अभी कुछ काम तो आया नहीं का, अब सर्क्यों और yellow से related और कुछ है क्या, the person who likes yellow is not facing the one who likes orange मतब यलो और orange एक दूसरे के आमने सामने नहीं बैठते हैं, तो ये भी लिख लीजे yellow और orange एक दूसरे के आमने सामने नहीं बैठते हैं कोई बात है, चलिए और देखते हैं the one who likes yellow is not sitting at any of the extreme end of the room, ये information बहुत काम किरेंगे क्यों, क्योंकि किसी भी extreme end पे yellow नहीं बैठ सकता, ठीक है सर तो Q और yellow के regarding हमारे पास information थी, कि Q और yellow के बीच में दू लोग बैठेंगे, तो माल लीजे Q को अगर यहां बिठा हैं, तो एक दो का gap yellow आजाएगा यहां पर, आजाएगा कि नहीं आजाएगा, बिल्कुल आजाएगा सर, अब ये extreme end नहीं हो सकता, ये clearly mention किया गया है, क्या mention किया गया है, कि ये आपका extreme end नहीं हो सकता है, इसका मतलब उस तरफ भी अगर आप yellow यहां रखेंगे, तो इसको आप extreme end नहीं मान सकते हैं, समझ रहीं, क्या बूलने कि कुशिश करो, कि इसको आप extreme end नहीं मान सकते हैं, तो और क्या करें, देखते हैं, बारी-बारी से देखेंगे, सारी चीज़े, एक मिल्टूचाईगे, और क्या खीस भी यहां पर सिट हो चुका है एसका वह फाइनल हो चुका है और क्या दे रखा है कि भी और इसे रिलेटटर तो नहीं दिया हुआ थीवह फीर सकते हैं दो-तीन चीज़ें की जा सकतीख ये की जा सकती है कि क्यूं को यहां बिठाओ और एक-दो Ge интерес है ये यहां पर जे सर दोनों ही चीज़े हो सकती है अब आर से रिलेटेड आपके पास और कोई इन्फॉर्मेशन है क्या आर से रिलेटेड और कोई इन्फॉर्मेशन दिखाए दे रही है क्या नहीं दिखाए दे रही है विजिक सर तो ऐसा करते हैं दो केसे बनाई देते हैं एक पर तो ऐसा रखते हैं कि एक दो यहाँ पर क्यों को रखते हैं एक दो को गैप के साथ यलो को रखते हैं यहाँ ठीक है सर यहाँ पर रख दिया यलो अब एक केस और बना लेते हैं जल्दी से जिसमें एक दो तीन चार एक दो तीन चार यहां पर क्या रखा दो की कैप के साथ आर यहां गया यहां गया यहां पर आपका यहां पर आपका डी यहां पर आपने बिठाए क्यू को तो दो का gap और ये क्या गया आपका ये येलो आगया तो इसका मतलब एक जगे यहां पर और होगी क्योंकि एक्स्ट्रीम इंड पर नहीं बैठ सकता तो ये दो केसे आपके यहीं पर बनेगी ठीक है सब को इशुटिए अब बूल रखाता आर और एस में एक का येलो इठा दिया अब सी देरीज अट लीज देर आर अट लीज ठीक है उनली वन पर्सन लाइक्स ब्ल्यू और इस पर्सन हू लाइक्स यलो कलर इस नॉट फिसिंग और इंज ठीक है एज मैनी पीपल आर सेटिंग राइट आफ टी एज आर राइट अफ बी तो टी के जितने राइट में बठेंगे उतने ही बी के राइट में बठेंगे अब टी कहां बैठ सकता है टी के बारे में और कोई जान करी है कि आगे देख लीजे जल्दी से ये काम का हो सकता है टी और बी के बारे में D&B D is a D is a neighbor of person who like yellow यह जरूर है अब yellow इस तरफ तो हो नहीं सकता क्योंकि extrem पर हो जाएगा तो yellow आ जाएगा इस तरफ तो यह पका हो चुका है यहाँ पर आएगा yellow ठीक है सर अब इस में क्या रहेगा यहाँ पर एक ही जगा तो यहाँ आजाएगा आपका यह लवा जाएगा ठीक है सर कोई शों नहीं है और क्या है उनली वन पर्सन यह तो गए इन बोद दारो पर्सन सिटिंग लेफ्ट ऑफ ब्लू कलर इस से मतलब दोनों ही केसेज में ब्लू कलर वाला जो वेक्ति है उसके लेफ्ट में बराबर लोग रहेंगे ठीक है ओम इस संवwynयर लेफ्ट ऑफ ऑफ ई हूँ इस फेसिंग पर्सन फो लाइक ब्लैक कलर प्लैक कलर फेसिंग एस फेसिंग ब्लैक कलर गया तो यह तो नहीं है सकता अब इसके लिए तो बहुत इंफ्वर्मिशन है टूपर्संस सेट बिट्विट बी एन दब परसंस फो यहां पर औरेंज आ गया एक अंगर किको यहां पिठाया दो का डिया और यहां पर क्या गया ओर और यांगा रिखा खंप कर दो अग्या हुआलया और जेखे यहां लस्ट कि आ एक जाना करें भी की की-ड़ चे आते हो तो इसके रight में कोई नहीं रहेगा तो ऊपर वाले में क्या हाईगा टी की पॉजिशन क्यो वाली जगे आना चाहिए northerner mlis अब 5 दूगा करके याँ लखो में चलो बहुत बढ़िया अब तो टी का आ जाएगा एक बंदा है तो टी आ जाएगा आपका यहां पर यह इना बात यहां पर आ गया तो यहां पर पी आउटमाटिक लिए अब इसमें भी यही चीज करते हैं कि अगर बिठा है तो बिठा यहां पर दो आपने है यहां पर पहले से बी को अगर आप यहां पिठा हो गए तो सर कहीं पर भी ना लेट में राइट में दो के कैपके साथ जगह ही of hema और लिए अपने हैं इस तरफ दो के गैप के साथ जगा नहीं है ना इस तरफ दो के गैप के साथ जगा तो औरेंज वाले को कहां बिठा होगी तो सर पॉसिबल ही नहीं हो पाएगा तो इस information की basis पे टू परसंसेट बिट्विन बी एंड औरेंज कलर इस information की basis पे यह second case दो गया बार अब पहला case ब पिंक के बीच में कम से कम दो लोग बैठते हैं तो सी को काम बिठा होगे सी को यहां बिठाया एक दो यहां पर पिंक आ सकता है आ सकता है बिलकुल आ सकता है और सी काम बैठ सकता है यहां तो बैठ नहीं सकता है सी को यहां बिठाया एक दो के साथ पिंक यहां भी आ सकता है को सिख!.. के तो दोला के बठा दीritis आपने के में क्या बोला था एक बार यह का देख लो इस सेटिंग समवेर लेफ्ट ओफी W 역시 के लेफ्ट में वैठेगहें अच्छ ये के लेफ्ट में बैठ रहा है और C के बारे में और कुछ बता रखा था कि एक बार जल्दी जल्दी पढ़ो तो सारी सारी चीजे Blue color और A के बीच में देखो यह लिप तो रखा है One person sits between blue color A A और blue color के बीच में एक विक्ती बैठेगा A को दियान से बिठाना है मैं एक को दियान से बिठाना है A आप यहां बिठाओगे तो A का गैप नहीं हो पाएगा A को यहां बिठाओगे उस तरफ तो गैप नहीं एक का गैप अजागे A को यहां बिठाओगे A की तो जगे फिक्स है A तो यहीं बैठेगा अभी A के गैप के साथ इदर blue color आप आप आएगा ठीक है अब A अगर यहां फिक्स है तो फिर C का तो अपने आप फिक्स हो गया C को बैठना पढ़ेगा यहां पर दो के गैप के साथ क्या आगया आपके पास पिंक आगया बहुत बड़ी है A सिटिंग सम्वेर लेफ्ट आफ़ी E के लेफ्ट में बैठता तो E यहां बैठ जाएगी अब color कांसा बची गया सारे हो गए सरफ यह color बचा है यह blue है इसको बता दो black यह B L A C के यह आगया आपका black तो orange black yellow pink blue यह सारे set कर दिए यह सारे set कर दिए तो इनको क्यों पिछे छोड़ रखा है अब क्या क्या बच रखा था सारे बचे हैं यह उपर तो क्या क्या मिस कर दिए एक बड़ फटा फट देख लेते हैं C third left C and pink there are two people between Q and yellow Q and yellow ठीक है यहां तक तो कोई only one person blue and eight blue और A तो यह तो हो गया आगे person who likes yellow is not facing orange yellow के सामने और इंग यहां भी यलो के सामने औरेंज नहीं आएगा ठीक है these images neighbor of yellow ठीक है the one who likes yellow ठीक है only one person and both the rose person sitting left or blue is same blue के left जितने लोग बैठ रहे हैं वो से मैं तो इस तरफ सारे बैठ रहे हैं एक दो तीन चार तो इदर भी चार लोग बैठेंगे इदर भी blue के चार लोग बैठेंगे तो आर का कलर क्या आ गया आर का कलर आ रहा है अपका blue यह आ रहा है बहुत ही बढ़िया left ही बताना है लेफ्ट अपना किस तरफ हो जाएगा इसका left में चार ची है right में नी left में चार ची है देख लो एक बार इसका left के स्थ तरफ इस तरफ थोड़ना होगा इसका तो इस तरफ होगा यहां थोड़ना बठा होगा यहां बठा होगा यहां बठा दिया अपने blue south facing है ना तो इसके लिए left इस तरफ हो जाएगा 1, 2, 3, 4 बिलकुल सही यहां पे blue इठा दिया और बताओ और सुना यह सेटिंग फेस खू लाक्स बल्हएक बल्य कलर यह उसे face कर नहीं, जिसको बल्य कलर पसंदे यह सामने r को face कर रहा है इसका कलर आगया आपका बल्य कलरा आगया यहएलो आगया, बल्यू आगया अब yellow वाले के सामने orange नहीं बैठ सकता तो orange तो यहां पर आ जाएगा और यहां पर आ गया तो automatically pink यहां पर आ जाएगा और यह आपका पूरा का पूरा arrangement बिल्कुल तैयार है sir बहुत casually अराम से करवाए जल्दबाजी नहीं किये एकदम अराम से आपको समझाने कोशिश किये और यह आपका पूरा का पूरा color combination के साथ पूरा का पूरा parallel arrangement रह लिए ठीक है अब सवाल क्या है इस पर जल्दी से देख लेते हैं which of the following combination is correct कौन सा combination correct है A को pink पसंद है नहीं B को black पसंद है नहीं T को yellow पसंद है नहीं S को pink पसंद है बिल्कुल साइस है S को pink ही color पसंद है option D आपका उत्तर आ जाएगा what is the position of C with respect to the people who like pink C की position क्या है जिनको pink पसंद है उनके respect में तो अपने नीचे वाली रो में pink किसे पसंद है बीव को पसंद है तो B के respect में C की position क्या है लेफ्ट में एक दो तीन थर्ड लेफ्ट में थर्ड टूदा लेफ्ट अच्छा थर्ड लेफ्ट इमिजर्ट लेफ्ट नहीं है इमिजर्ट नेवर अफ परसन अच्छा सामने वाले के इसाब से भी बता सकते हैं सामने पिंक यह रहा इसके सामने आया और इसके second to the left हाँ ऐसी भी बता सकते हैं मतलब पिंक कोई जरूरी नहीं उसी रोका पिंक हो सामने वाली रोका भी पिंक हो सकता है तो सामने वाले के according देखें तो उसके opposite अगर आप जाओगे उस pink वाले के opposite जाओगे तो उसके second left से लेज़एं opposite to the person who is second to the left तो option B यहाँ पर आपका answer आजाएगा ठीक है final question how many people sit between D और B के बीच में कितने लोग हैं सिर्फ एक विक्ति है A, one, option A one आपका क्या आजाएगा answer आजाएगा ठीक है तो अच्छा सवाल था बिल्कुल direct information नहीं थी थोड़ा सा systematic तरीके से देखने की जरूरत थी इतना straightforward नहीं था तो चलिए इस तरह के और भी sessions में आपके लिए upload कर रहे हैं, requested जाएज़ादा इनको प्यार दीजे, support दीजे, share कीजे अपने friends के साथ, जिससे इस छोटे से channel के बारे में और लोगों को भी पता चलिए, ठीके तो चलिए, now that's all for today's session have a great day